नमस्कार, आप सभी देख रहे हैं Jobs Today यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आप लोगों का मन में हर वक्त एक ख्याल आता होगा, अभी के दौर में क्या 24 अप्रैल को ख़त्म हो जाएगा लॉकडाउन? तो आज हम इसी के ऊपर चर्चा करने वाले हैं। आप लोग को ये भी पता होगा कि अभी बढ़ते दौर में जो है इसकी यानी कोरोना वायरस से संक्रमित लोगों की संख्या जो है इंडिया में काफ़ी ज़्यादा फैल रही है और कई सारे ऐसे जो अभी स्टेट हैं उसे पूरी तरह जो है वह लॉकडाउन कर दिया गया है, यानी कि उसे सील कर दिया गया है। ना ही उस शहर में किसी व्यक्ति का आना हो सकता है, ना ही किसी व्यक्ति को जाना वहाँ से हो सकता है, क्योंकि अभी जो है हाल ही में यूपी ने एक ऐतिहासिक कदम उठाते हुए अपने पंद्रह ज़िले को जो है वह सील कर दिया है पूर्णतः पंद्रह अप्रैल तक। और दोस्तों, यहाँ बात आती है क्या चौदह अप्रैल को लॉकडाउन ख़त्म हो जाएगा? तो जिस तरह से यहाँ पे संक्रमित लोगों की संख्या बढ़ती जा रही है उस हिसाब से अगर देखें तो ये जो है लॉकडाउन 14 अप्रैल को ख़त्म नहीं होगा, बल्कि इसे जो है फिर से एक्सटेंडेड किया जाएगा और इसे जो बढ़ा के वह 30 अप्रैल या ये जो है आगे
या मई तक इसे बढ़ाया जा सकता है।
तो माननीय प्रधानमंत्री जी श्री नरेंद्र मोदी जी जो है यहाँ पे समीक्षा कर रहे हैं सभी राज्यों के मंत्रियों से, और इसकी फाइनल जो है आपको वह पता चलेगी कि क्या अप्रैल में जो है वह आगे बढ़ेगी, 14 अप्रैल से ज़्यादा यहाँ पे जो है लॉकडाउन रहेगा। तो इसकी पूर्ण जानकारी जो है वह आपको दिया जाएगा 11 अप्रैल के बाद, क्योंकि 11 अप्रैल को जो है सभी राज्यों के मुख्यमंत्री से प्रधानमंत्री वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए बात करेंगे और अभी भी जो है बात कर रहे हैं, लेकिन फाइनल जो है दौर वह आपको पता चलेगा 11 अप्रैल को। दोस्तों, अब बात करते हैं यहाँ पे जो किस राज्य की सबसे यहाँ पे ज़्यादा जो है वह कोरोना वायरस से संक्रमित लोग हैं, तो महाराष्ट्र इसमें सबसे ज़्यादा है दोस्तों। वहाँ पे जो है वह काफ़ी ज़्यादा जो है पॉजिटिव केसेस आए हैं और वहाँ पे अभी भी टेस्टिंग चालू है। आप लोग अगर ये सोचते रहे होंगे कि हमारे इंडिया की जो है वह पेशेंटों की संख्या बहुत कम है, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं यहाँ पे कोई किसी तरह की जो है वो कमी नहीं है, क्योंकि अभी जो है बहुत कम टेस्टिंग हुई है। अभी एक लाख तीस हज़ार ही जो है वह आपको बता दूं टेस्टिंग हुई है, जिसमें से आपको
छः हज़ार से भी ज़्यादा केसेस आ चुकी हैं।
और दोस्तों इसी तरह से धीरे धीरे जिस तरह से यहाँ पे जो है वह जांच हो रही है उस तरह से यहाँ पे जो है पेशेंट की संख्या बढ़ती जा रही है। यहाँ पे रेलवे के भी द्वारा जो है वह आइसोलेशन वार्ड बनाने की जो है वह खबर आई है और बन भी रही है, जो अस्सी हज़ार यहाँ पे देख
आइसोलेशन वार्ड बना दी गई है।
और दोस्तों सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ये आदेश दिया गया है, अगर कोरोना वायरस की जो है वह जांच अगर आप करवाते हैं, वो चाहे सरकारी लैब के द्वारा हो या प्राइवेट लैब के द्वारा, तो आपको वहाँ पे जो है फ्री में इसकी जो है वह टेस्टिंग की जाएगी। दोस्तों आप लोग भी अपने घर में रहें, सेफ रहें और इसी तरह हमसे जुड़े रहें।